दोस्तों कैसे हैं आप आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है क्योंकि आपके लिए मैं लेके आया हूँ एक ऐसी प्रॉब्लम का सॉलुशन जो अभी हाल फिलाल में कई फोनों पे आ रही है और मुझको ये प्रॉब्लम अभी एक दो दिन पहले मेरे फोन पे देखने को म मिली मैंने कई सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट भी किया है और मेरे पास भी प्रॉब्लम आई थी तो मैं आज आपके लिए इस प्रॉब्लम का एक सॉलुशन वीडियो लेके आया हूँ वह कौन सी प्रॉब्लम है दोस्तों वह प्रॉब्लम है समवन है एकसेस टू यॉर स्कूरिन रिकौर्डिंग ये प्रॉब्लम आपके मैसेज बॉक्ष में आपको रचाइए कर मैं अपने पोन को यूज कर रहा था तो मैंने देखा मैसेज बॉक्स होता है जो गूगल का इसमे आचनासे एक मैसेज आया मैंनों इस मेसेज को जैसे खूल आ तो खूलने की तो बहुत जादा ही किसी को भी फर्स टाइम देखने के बाद शॉक्ट कर देगा क्योंकि आजकल साइबर क्राइम बहुत जादा होते हैं तो जब वह मैसेज मेरे फोन पे भी आया तो एक बार के लिए मुझे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि इस तरह का कोई मैसेज आया वह एज़ा अंसर आपके सामने में लाओंगा तो अगर आपको भी इस तरह का मैसेज आया है तो वीडियो में बने रहें आज आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं जादा समय नवेस करते हुए जल्दी से चलते हैं अपने रिकार्डिंग स्क्रीन पे और सीखते ह कि क्या मैसेज है क्यूं? आपके इस्क्रीन पे आया है तो सबसे पहले हमें क्या करना है अपने गूगल के इन बॉक्स पे जाना है तो जहां यह бол психन को मिली थी तो गूगल के हम इन बॉक्स पे जाएंगे तो जैसे आप इन बॉक्स पहें गीए कुछ इस तरह का इंटेकर आपके सामने खुल जाएगा तो दोस्तों आप देख सकते हैं right side पे जहाँ पर यहाँ पर हमारा profile का यह photo होता है वहाँ पर आपने click कर देना है आपने click करना है click करने के बाद आप देखेंगे इतने सारे आपके options खुल जाएगे आपने नीचे जाना है यहाँ पर message setting जो यह लिखाओ option आ रहा है इस पर आपने tap करना है tap करने के बाद आप setting के option के अंदर चले जाएंगे यहाँ पर आपको देखो यह journal लिखाओ आएगा आपने journal पर click कर देना है आप जब journal पर click करेंगे तो उसके बाद देखो यहाँ पर क्या है यहाँ पर यह notifications वाला option है तो इस notifications वाले option पर आपने click करना है click करने के बाद यहाँ पर देखो इस तरह का interface खुल जाएगा आपने यह जो banner लिखा है इस banner को click कर देना है तो इस banner क्लिक करने के बाद क्या होगा आपको कोई भी बाहर से notification वगरा आपके screen के उपर नहीं आएगा ठीक है आपने उसे क्लिक कर दिया off कर देना है उसकी बाद आपको back आना है back आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर bubbles वाला एक option लिखा है उस bubbles वाले option पर आपने क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर यह दिखा है ने नीचे nothing can be bubbles आपका यह आपका on होगा तो आपने उसे off कर देना है ठीक है तो यह था पहला solution मेरा already से वो off है आपका यह on हो रुखा होगा तो आप उसे off कर दीजिएगा दोस्तों पहला solution समझने के बाद अब आप दूसरा solution देखिए दूसरा solution है वो यह है कि आप अपने phone को restart कीजिए restart करने के बाद definitely जो आपका problem है वो solve हो जाएगा तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको यह solution वीडियो अच्छा लगा होगा आपको बिलकुली परेशान होनी की जिरुवत नहीं है जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि कहीं न कहीं Google experiment करता ही रहता है कि आने वाले समय में cyber crime बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है online ठगी बहुत ज़्यादा होती है तो Google को भी अपने जो updates, अपने जो settings है अपनी जो security है उसमें updates करने होते हैं तो हो सकता है कि ये एक bug हो हो सकता है कि Google कुछ न कुछ नया experiment कर रहा हो अपनी security features को लेकर ताकि उसके जो users हैं उनको काफी help हो सके तो आपको बिल्कुली परिशान होने की जरुवत नहीं है जो मैंने आपको ये दो setting बताई है जो दो तरीके बताए है definitely आप उसे use कीजिए आपका ये problem solve हो जाएगा और दोस्तों इसी तरह की कोई भी और problem आपके पास आती है तो आप मुझे साथ message box में मुझे share कर सकते है उसके पर answering वीडियो बना दूँगा मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो आपको helpful लगा है और आप चैनल में नए है तो चैनल को subscribe कर दीजिए वीडियो को like and share कर दीजिए ताकि मैं ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाते रहूं तो आज के लिए इतना ही मुझे आग्या दीजिए मिलते हैं हम लोग अपने नए अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए जै हिंज जै भारत जै उतरा खांड